अगर आपसे इंटर्वियोर बोले कि इस पूरे डेटा में alternate row को highlight कीजिए तो आप कैसे करेंगे इसको करने के दो तरीके हैं एक तो आप format as table के द्वारा कर सकते हैं जिसका मैंने full tutorial बना दिया लिंक उपर आई बटम पे है और description box में है दूसरा हम formula के द्वारा करेंगे इसकोल टू लिखेंगे यहां mode अब मैं row formula लूँगा अब मैं reference इन चारो में से किसी को भी ले सकता हूँ क्योंकि row का क्या काम है position बताना bracket band comma 2 bracket band इसकोल टू 1 इंटर तो अब इस formula को जो मैं drag करूँगा तो मेरे पास alternate true value आ गई है ठीक है mode formula करता क्या है जैसे मैंने लिखा mode 5 comma 2 तो यह क्या करेगा 5 को 2 से divide करेगा और जो sys value आएगी वो देगा जैसे आप देखे 1 ठीक है तो हम क्या करेंगे इस formula को just copy करेंगे ठीक है और ओके काम हमारा हो चुका